हेलो दोस्तों कैसे आप सब लोग तो आपके रेसीपी में कुछ यह सा बनाने जा रही हूं जो है रेसीपी का नाम वह है बरेड और प्याज के पकोड़े तो आए दोस्तों सुरू करते हैं बनाना तो यहाँ पर मैंने सामिग्री में ले लिया है दोस्तों चार बड़े कट कर लेंगे तो प्याज को मैंने यहाँ पर बड़ेवड़े पीचिस में कट लिया दोस्तों आप क्या करेंगे इस तरह किसम हाँ से प्याज को जिए दूसरे से जुड़े हैं उसको इस तरह किसे खोल देंगे क्योंकि यह अलग हो जाएगा तो अच्छा लगेगा मतलब इस तरह से जो भी अश्टरा पानियों को बिगल जाएगा अब इदर ने एक थाले में पानी ले लिया है आप हम क्या करेंगे, यह जो हम बरेद उठाएंगे एक एक पीज, और इसको पानी में इस तरह से दोनों तरब से इसको हम डीप करेंगे और हम इस तरह से मुठी बाम करके इसका अश्टरा पानी हम निकाल लेंगे और इधर मैंने साफ में प्याज काट करके रखें उसमें हम डाल दे जाएंगे तो यहाँ पर मैंने बरेट डाल दिया है दोस्तों यह देखिए यहां पर हम डालेंगे यह अलुख घिस करके अरची से धोकर रखा है इसका पानी किति और यहां आलए निकाल देटे है गालं यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्ची लिए जाएं मने हम बारे कट कर लिए घिस करके आहा है यहाँ मैंने फ्रेस हारा धन्य ले लिए है अब अभी काटके यहां पर तुरव अध़ हम डाल देंगे तो यहां पर मैंने फ्रेस हाँ इवे कट करके डाल दिया है अब यहां पर मैंने ले अजवायन एक चमझ चिली फिलैक्स अधी चमझ से भी हखा कम हल्दी पाड़ गर्म मसाला पाड़र काली मीर्च पाड़र टेस्ट के fins नमक किस्मिरी लाल मीर्च पाड़र चाट मसाला फाड़र अब इसको सब भी मसाला को इसमें हम डाल देते हैं अब मासाला यहां पर कम चाद आप अपने test का बोड़ींग कोड़ी तब यहां पर यहां पर हमम बैंडंग देने के लिए जाज। रहाए यह कॉन फ्लोर तो यहां पर मैंने TR चमच डाल दिया है यहां आधा यह चमच हम डाल रहे हैं भर करके यह मैदा अब हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं अब यहां पर हम पानी नहीं डाल रहे हैं दोस्तों अगर पानी की ज़रत पड़ेगे तो हम बार में ले लेंगे हम लेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे तो यहां पर आच्छा से मिल्क्स कर लिए हैं दोस्तों और इhtर मैंणे यहां पर गरं हो रहे तेल यहां पर हम नहीं कर लेते हैं यहां प्यात टिक डाले थी वह अच्छेश उपरा रहे इसका मतल़ तेल अच्छे से गढ़ हो चुका है अब हम यहां पर जो पकोड़े के लिए हमने रेडी किया है अब वहम डावते जाएंगे तो यहां पर मैंने पकोड़े के लिए जो हमने त्याल किये थे डो वह यहां पर मैंने कड़ाइम जितना सकता था मैंने डाल दिया है दोस्तों अब इसको मुरिया माच में हम अच्छे से अलट प्लेट करके पका लेंगे और इधर का मौसम आई थोड़ा खराब किया हुआ द दोस्तों तो अब मैंने यहां पर हलका सा आज पड़ा है दोस्तों और आप क्या तरेंगे इसको हम पलट लेंगे जो पहले डाले थे फिसस वाधर हलका सा सेख गये हैं तो हम इसको पलट देंगे तो यहां पर पकोड़े के सेकते हुए एक से दो मिनिट हो गये हैं दोस्तो और यह देखिए पकोड़े कितने मतलब क्रिस्पी बने वे हैं यह प्याज और यह बरेड और मैंने इसमें कुछ आलू भी मिक्स किया हैं दोस्तों तो यह पकोड़ा बहुत अच्छा लगता है खाने में और आपको पाता है दोस्तों क्योंकि धंड है और इस तरह के समोसम ब के लगती हो दोस्तों व वी कमेंट में किजिएकों किने मेरे बनाने के तरीका आपको ऐसा लगता है दोस्तों और मे rebellis में घ्रॉतक्यों निकाल लेंगे इसमें तो यह हमारा यह पहला पकोड़ा जो हमने डाले थे वह बन करके रेडी हो गया अब देख पारों इसके उपर से कितना मतला अच्छा दिखने में लग रहा उतना ही अच्छा एक खाने में लगेगा बुड़ा एदम क्रिस्पी बना हुआ है अब चलते सेम इसी तरह से में बाकी बना करके रेडी कर लेते हैं दोस्तों तो मेरी रेसिपी बन करके रेडी हो गया दोस्तों यह देखिए तो यह देखिए दोस्तों मैंने अलग पलेट पकोड़े निकाल ले हैं आपको मैं एक पकोड़ा तोड़ के दिखातू है कि अंदर से जितन दोस्तों मेरी रेशीपी बन करके रेडी हो गया है बरे प्यास पकड़े तो मेरी रेशी लेगी कमेंट में जरू बताना लेकीन सिस्क्राब कर दोना ज्यादा से ज्यादा से प्योड़ना थैंकि दोस्तों